नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं challenge news, मैं नरेश शर्मा और आज हम बात करेंगे हिंदुओं की घटती हुई संख्या पर। जी हां, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बाद बांग्लादेश में हिंदुओं की लगातार संख्या घटती जा रही है। ये बहुत चिंता का विषय है। बांग्लादेश में हिंदुओं के मंदिरों पर लगातार हमले हो रहे हैं, उनके घरों को आग लगाई जा रही है और वहां से हिंदुओं का बड़ी तादाद में पलायन हो रहा है। बांग्लादेश में ये बढ़ती हुई चिंता भारत के लिए बहुत बड़ा संकट पैदा कर सकती है और हिंदुओं की आबादी पहले से काफ़ी कम हो चुकी है। इन सब के बीच बांग्लादेश में रहने वाले हिंदू समाज की आवाज़ को मुखर ढंग से उठाया नहीं जा सकता है। इसका बड़ा कारण है पिछले चार दशकों के दौरान वहां से हिंदुओं की आबादी पाँच फीसदी घटकर साढ़े तेरह परसेंट से साढ़े आठ परसेंट रह गई है। बड़ी संख्या में हिंदुओं का भारत में पलायन हो रहा है। बांग्लादेश में रहने वाले हिंदुओं के लिए सबसे बड़ा खतरा है राजनीतिक रूप से हाशिए पर चला जाना। बांग्लादेश में परंपरागत रूप से हिंदू सत्तारूढ़ आवामी लीग के समर्थन में है, यानी जो मौजूदा प्रधानमंत्री शेख हसीना है, हिंदू उसके पक्ष में है। प्रधानमंत्री शेख हसीना हिंदुओं को सुरक्षा मुहैया कराने का वादा तो करती है, लेकिन घटनाओं पर उनका कोई अंकुश नहीं है। यानी समर्थन जुटाने के लिए मीठी मीठी बातें करती हैं, लेकिन पीठ पीछे छुरा भोंकने का काम प्रधानमंत्री शेख हसीना करती हैं। अगर घटनाओं पर उनका अंकुश नहीं है तो इसका सीधा अर्थ है कि उनका वहाँ के कट्टरपंथी लोगों को समर्थन है। बांग्लादेशी अल्पसंख्यकों के संगठन B H B C U C के राणा दास गुप्ता का कहना है कि पलायन के कारण हिंदुओं की संख्या लगातार कम हो रही है। उधर बांग्लादेश के कोमिल्ला स्थित पूजा पंडाल में कुरान रखने वाले व्यक्ति की पहचान सुजानगर निवासी 35 साल के इकबाल के रूप में हुई है। यानी वहां के कट्टरपंथियों की इतनी हिम्मत हो चुकी है कि वहां हिंदू मंदिरों में जाकर कुरान रख देते हैं और अगर उस कुरान का अनादर होता है तो फिर हिंदुओं पर के मंदिरों पर हमले होते हैं, उनके घरों को आग लगा दी जाती है, उनकी बेटियों के बलात्कार होते हैं, महिलाओं का शोषण होता है और जबरन वहां पर धर्म परिवर्तन का बहुत बड़ा वहाँ पर खेल चल रहा है। वामपंथी रुझान वाले गण समिति आंदोलन के जुनैद साकी का कहना है कि सत्तारूढ़ आवामी लीग अल्पसंख्यकों, विशेषकर हिंदुओं को सुरक्षा देने का बस वादा करती है। ये जमीन पर कहीं दिखाई नहीं देती है। ये जुबानी ही साबित होता है। हिंदुओं पर हमले एक निश्चित पैटर्न पर होते हैं। कुछ सामग्री सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाती है और इसे इस्लाम के खिलाफ करार दिया जाता है। फिर कट्टरपंथी संगठन हिंदुओं पर हमले का फरमान जारी कर देते हैं। इसके बाद हमलों का दौर शुरू हो जाता है। अल्पसंख्यक खासकर हिंदू समुदाय भी समझ चुका है कि वे राजनीतिक रूप से हाशिए पर हैं और कुछ नहीं कर सकते हैं। बांग्लादेश में 1971 से 2011 के चार दशकों में कुल आबादी 110 फीसदी बढ़ी है। यानी बांग्लादेश के इस्लामिक कट्टरपंथियों की जो आबादी है वो 1971 से 2011 के बीच 110 प्रतिशत बढ़ी है, करीब करीब दोगुने से ज़्यादा। यानी वहाँ की जो आबादी थी 1971 में वो सात करोड़ चौदह लाख थी और अब 2011 में बढ़कर 15 करोड़ हो गई है और 2011 को 2021 को 10 साल और हो चुके हैं और ये आबादी 20 करोड़ के पार हो चुकी है। जबकि इसी अवधि में दौरान हिंदुओं की आबादी लगभग छियानवे लाख से केवल सवा करोड़ हुई है, जो कि लगभग तीस परसेंट प्रतिशत है और सवा की अब लगभग एक पिछहत्तर हो गई होगी दस साल में। ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है। भाजपा से निष्कासित राज्यसभा सदस्य सुब्रमण्यम स्वामी, जो कि अब उनकी कमेटी में नहीं है, उन्होंने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे हमले पर भाजपा सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार चुप क्यों है? क्या सरकार बांग्लादेश से डरी हुई है? स्वामी ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि लद्दाख में चीनी घुसपैठ, तालिबान से वार्ता की कोशिश जैसी घटनाओं के बाद हम क्या बांग्लादेश और मालदीव से भी डरे हुए हैं? सरकार आवाज उठाए। अमेरिकी राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार रही हिंदू राजनेता तुलसी गाबर्ड ने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हिंसा व मंदिरों पर हमले का मुद्दा उठाया है। गवाड़ ने बुधवार को ट्वीट कर जिहादियों को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जिहादी सोचते हैं कि मंदिरों पर हमला करने से उनके धार्मिक हितों की पूर्ति होगी। गवाड़ ने कहा कि मंदिरों पर हमले से वे बहुत दुखी हैं। सबसे ज़्यादा दुखी होने की बात है भारत के हिंदुओं को, क्योंकि उनके पड़ोसी राज्यों में उनकी तादाद घटकर लगभग ख़त्म होने वाली है और भारत में भी नौ राज्य हिंदू विहीन हो चुके हैं। और भारत में ये बहुत बड़ी विडंबना की बात है कि हिंदू समुदाय यदि ऐसे ही सोता रहा, ऐसे ही चुप रहा, ऐसे ही सहन करता रहा, तो वो दिन दूर नहीं जब उनको भारत में भी अपनी संख्या के लाले पड़ जाएंगे। आप देख रहे हैं challenge news, मैं नरेश शर्मा, और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहिए challenge news को। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। हम आपकी हर उस मामले को उठाएंगे जहां आपकी कोई नहीं सुनता है, जहां आपकी कोई कदर नहीं करता है। जय हिंद, नमस्कार।